दोस्तो आप में से बहुत साथ जैने मुझे से ये कहा था कि सर आप लिरिक्स वेबसाइट के ओपर एक वीडियो लेक्वेडियो बनाई है तो दोस्तो मैं इतने दिनों से रिसर्च कर रहा था इसी चीज़ के ओपर ता कि मैं आप लोगो के लिए एक प्रॉपर इंफोमेशन के साथ में पूरी डीटेल वीडियो लेकि आ सबूँ तो फाइनली दोस्तों इतनी दिन के बाद मैं आप लोगों के लिए यह वीडियो लेकि आया हूँ आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको A to Z बताऊंगा लिरिक्स वेबसाइट के ओपर है कि किस तरह से आपको लिरिक्स ट्राफिक पर नहीं आ रहा ही सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला है इसलिए इस वीडियो को ल्यास तक ध्यान से देखिए आप फिर आप भी जो है लिरिक्स वेबसेट बना सकते हो और उससे अर्णिंग अपनी स्टार्ट कर सकते हो हेलो परियों मेरा नाम है सब्दीर स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल डिजिटल सत्बीर में दोस्तों अगरा मेरे चैनल पर निई है मेरी शेकल को पहली बार देख रहे हैं तो अभी जाकि उस लाल करे सब्सक्राइब बेटन पर क्लिक कीजिए और साथी साथ ब चैनल को चेक़ीजिए और भी बहुत सारी वीडियों आपको यूसफुल होगी और तबस्तों आज की वगीच लमबाइक बहुत बहुत लंबी वीडियो बन जाती इसला ही मैं इस टोपी को दो पार्ट में डिवाएड कर दें आट ये किस वीडियों में हम बात करने वाले क किस तरह से लोग अपनी वेबसाइट को रैंक करें अगर आप देखो गई गूगल पर बहुत सारी वेबसाइट ऐसी जो बारबार रैंक हो रही है तो कैसे रहें को यह कुणसी टैक्टिस उन्हों ने अपना ही है और आप कौनशी को सी वेबसाइट से जो गूगल एडसेंस किस तरह से आपको भी एडसेंस का अप्रूवल मिलेगा आपको डोमेन कैसे रखना है कीवर्ट कुणसी कुणसी यूज़ करने है आपको और साथ ही साथ आप अपनी वेबसाइट थीम कौनसी यूज़ करेंगे हम यह जो वेबसाइट यह ब्लॉगर के ऊपर बनाएंगे मै इसके उपर दूसरी वीडियो आपके लिए बना सकता हूं तो दोस्तों करते हैं अपनी वीडियो स्टार्ट कर चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ दोस्तों आप से बहुत सब्सक्राइब यह कहते हैं कि सर जो मार्केट में ओलड़ी लिरिक्स वेबसाइट है वो ही बारवा रैंक होती है हमारी वेबसाइट रैंक नहीं होती है ऐसा नहीं है मैं आपको वो भी चीज़ क्लियर कर देता है यहाँ पर जैसे मैं सर्च करके बताता हूं आपको तेरी मिट्टी लिरिक्स यहाँ पर हम सर्च कर लेते हैं और देखते है कौनसी कौनसी वेब वो भी रैंक हो रही है उन पर भी जो है बहुत लाखों का ट्राफिक आता है और वो लोग एडसेंस के तुरू कमा रहे हैं वो क्यों कमाते हैं क्योंकि वो लोग ऐसी चीज़े अपनी वेबसेट में प्रोवाइड करते हैं जो इनको सब कुछ बाहर नहीं मिल जाती है जैसे पर बंदे को अगर हिंदी में लीरिक्स चाहिए तो उसको कई और जाने की ज़रूत नहीं पड़ीगी यहां पर इसको अपनी लीरिक्स मिल जाएगी और यहां पर आप देखोगे तो यूटूब की उसने वीडियो भी एंबेट की हुई है और नीचे इसने सौंग का बहुत अच्छे तरीके से दिया होया पूरे डिटेल में तो बंदे को यह सारी चीज़े यहीं पर ही मिल जारी है और लीरिक्स को कितनी क्लीन तरीके से इसने डाली हुई है तो यह चीज़े बहुत मैटर करती है कि आपकी वेबसाइट पर अगर लोग आ रहे हैं उसको साथ मिल जाएगी एक और चीज़ मैं आपको बता जाता हूं कि इस वेबसाइट के अंदर और खास बात है अगर आप उपर स्क्रोल करोगे देखो कि यहां पर यूटूब की वीडियो तो है यह साथ ही साथ आप यहां पर सौंग प्ले कर सकते हो तो सौंग प्ले करते करते आप अपनी लिरिक्स भी पढ़ सकते हो सुन सकते हो तो यह चीज़े बहुत मैटर करती है कि आप अपनी ओडियन्स को किस तरह से इंफॉमेशन प्रोवाइट कर रहे हो अगर आप एक ही जगा पर सारी चीज़े उनको दे दोगे तो दूसरी वेबसाइट पर नहीं मैं ओपन करके आपको दिखाता है वेबसाइट को देखो कितने अच्छे तरीके से इस बंदे ने वेबसाइट बनाई हुए और ब्लॉग स्पॉट पर हाला कि शायद अभी तक इसकी वेबसाइट पे एटसंस का अप्रोवल नहीं मिला है बट आम शॉर बहुत जल्दी इस इसको एटसंस का अप्रोवल मिल जाएगा क्योंकि इस बंदे ने बहुत अच्छे तरीके से किया हुआ है और मुझे पता है कि इसकी वेबसाइट पर अभी भी ट्राफिक आ रहा होगा तो यहां पर मैं आपको बताया है देखो हिंदी ट्रैक्स डॉट इन जो पर है और यह ब्लॉक्स पर वेबसाइट जो बनी है वो नाइन्थ पुजीशन पर है मतले इस बंदे ने जो किया है वह बहुत अच्छे तरीके से किया और इसकी जो मैनत यह 10-15 दिन की मैनत नहीं है यह बंदा पता नहीं कितने टाइम से इस वेबसाइट पर वर्क कर रहा अगर मैं आपको यहाँ पर बताओ कि देखो इस बंदे ने जो है सिर्फ लीरिक्स ही डाली है आप बोलोगे कि लीरिक्स जो है कॉपीड कंटेंड होता है बट फिर भी इस बंदी की वेबसाइट जो रहा है क्योंकि यह और बहुत सारा ट्राफिक आना शुरू हो जाएगा तो जो आप लोगों का डाउट था वो क्लियर हो गया है क्योंकि यहाँ पर यह वेबसाइट जो कितने अच्छे तरीके से यहाँ पर चीज़ें डाल रही है और अपने कीवर्ट को यूज करें देखो इंट्रो डाला हुआ है इसने इन्होंने इमेज यूज के उपर भी इ अब यहाँ पर हिंदी-tracks.in में डाल देता हूँ देखो इस वेबसाइट ने सिर्फ एक स्पेसिफिक लेंग्वेज को टार्गेट किया है हिंदी में यहाँ पर यह लिरिक्स प्रोवाइट कर रहा है Google AdSense का अप्रूवल इसे भी मिला हुआ है देखो कितने अच्छे तरी लेंग्वेज में अपनी लिरिक्स यहाँ पर डाल सकते हो बड़ आपको यह शूर रखना होगा कि आपकी जो लेंग्वेज है वह सपोर्ट होनी चेए Google AdSense यह जो लीस्ट है यहाँ पर Google AdSense की तरह से कोजिसी लेंग्वेज जो गूगल AdSense में सपोर्ट होती यह सारा कु नीच चाहिए तभी आपके जो Google आपनी आपके जो वेबसाइट उस पर एडज आएगी क्योंकि एक बंदा था जो पंजाबी में अपनी वेबसाइट बना रहा था उसने मुझसे पूछा था तो मैंने उसको साफ बता दिया था कि Google AdSense पर सपोर्ट नहीं होती पंजाबी लेंग्वेज इसलिए उसकी वेबसाइट पर एडज नहीं आ रही है और Google AdSense उसका बार-बार रिजेक्ट हो जा रहा है तो यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ बताता हूं जैसे अगर कोई बंदा लेंग्वेज स्पेसिफिक सर्च करता है यहाँ पर तेरी मिट्टी ल लेंग्वेज में लिखते हो तो वह भी रैंक होगी और ब्लॉक स्पॉट में और भी वहाँ सरी वेबसेट जो लोगों ने बनाई हुई है हिंदी में लिरिक्स प्रोवाइट कर रहे हैं वह भी रैंक हो रही है तो यह चीज़ आपकी दिमाग से आप निकाल दोगी आपकी ब्ली की वेबसेट होगी अगर आप अच्छे तरीके से काम करोगे यहां पर मैं आपको दिखात हो देखो हंधिस टीन लाग के ऊबर ट्राफिकLY आरा है मुंश में ल्रिक्स चेनल वादी हो इसको करे बनाafika है तो आप भी coordinzeit अच्छे तरीके से बना सकते हो अगर आपग स और वेबसेट के मैं आपको दिखा देता हूं लेडिक्समेंट वेबसेट के आप देखो कि दो लाक के उपर मंतली ट्राफिक आ रहा है यह एकुरेट ट्राफिक होता है एक चलेसे मतलब 90 परसेंट एकुरेट होता है यह और लेडिक्सपूल डॉटकम यह पी जो है 40,000 तक का ट्राफिक आ रहा है और जो वेबसाइट पे बनी थे देखो इसको 300 के ऊपर ट्राफिक आ रहा है इसकी वेबसाइट बढ़ते जा रहा है दीरे दीर क्योंकि यह अपनी वेबसाइट पे काम करते जाओगे तो आपको रिजल्ट जरूर मिलेगा आप यह नहीं बोल सकती एक मि पिछले गाने बनाई हैं तो मैनत और चीजे घ 늘ने डाल नहीं आपको आपको तो आपकी वेबसाइट भी अगर आप बनाते रहते हों काम करते रहते तो आपकी की वेबसाइट भी रैंक जरूर होता है अगर आप यहां पर देखो कि ऑर भी बहुत सरी वेबसाइट उन्हों अपने domain के अंदर lyrics word use किया हुआ है, तो आपको ये make sure रखना है कि आपका domain में lyrics word हो, और जो हम हम website अपनी blogger पे बनाएंगे, तो blogger पे hosting free है और unlimited hosting है, तो आप चाओ यहाँ पर blogger पे ही बनाओ, मैं कहूंगा क्योंकि आप लोग ने भी यही चीज़ कही थी, कि हमको blogger पे बनानी है, और second चीज़ यहाँ पर जो आपका theme है, यहाँ पर मैंने theme डाली हुई है, यह बहुत अच्छी theme है, आप चाओ तो कोई भी theme यूज़ कर सकते हैं, अपने accordingly, अगर आपको ये theme चाहिए, तो आप मुझे comment section बताएं, में description में आपको download links दे दूँगा, अब चलते हैं हमारी website create करते हैं, यहाँ पर हम bloggers पे, अब यहाँ पर हमें पूछ रहे, title, title हम डाल देता है, latest lyrics, यहाँ पर आप title अपने इसाब से डाल दीज़े, यह change करना हमें आगे जाके, अब फिलाल करें मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, और यहाँ पर आप domain select कर लेजिए, आपको जो भी domain होगा, और अगर वो available होगा, तो यहाँ पर आपको दिखा देगा, तो यह और latest lyrics में आपको डाल देता हूँ, तो यह available है, हम next कर लेते हैं, अब इसके बाद हमारी जो blogger की profile होगी, उसका नाम क्या रखना है, latest lyrics वो भी रख देते हैं, और टाइप करने के बाद उसको भी हम confirm कर लेंगे, तो इसके बाद हमारी जो website हो ग्रेट हो जाएगी blogger के उपर, अब मैं आपको दिखा दो कि आपकी website अभी किस तरह से दिख रही है, अभी शायद से जो pre-applied theme होगी blogger की वो ही अभी आपको दिखेगी यहाँ पर, तो हाँ, यह जो है pre-applied theme है blogger की तरफ से अभी फिलाल यह दिख रहे हैं, तो हमारा first काम यह होगा कि हम theme चेंज करनी है, तो जो मैंने आपको तीन theme बताई थी है मेरी list के अंदर, तो उसमें से मैं एक theme ले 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 तो हम mini box करके, उसको मैं यहाँ पर upload कर लूँगा, यहाँ पर मुझे themes में जाना है, इसके बाद यहाँ पर तीन dots दिख रहे हैं, तो इसके उपर अगर आपकी website पर already कोई content है, तो आप उसको backup ले लिजे, backup पे click करने के बाद, आप अपने content को download कर सकते हैं, इस तरह से आपको download को option मिल जाएगा, अब theme को upload करने के लिए आपको जाना है, अब जो हमारी theme है, वो apply हो चुकी है, देखो इसके अंदर बहुत सारी चीजें अभी change करना बाकि है, मैं यहाँ पर आपको detail में सारी चीजें नहीं बताऊँगा, क्योंकि detail में आपको already बहुत सारी वीडियो मिल जाएगी, यूटूब के उपर किस तरह से आपको blogger की theme को customize करना है, यहाँ पर आपको सी वूपर उपर से चीजें बताऊता हूँ, कि main main चीजें आपको क्या है, आपको कर सकते हो आप, themes में अगर आप जाओगे यहाँ पर, यहाँ पर आपको पहले social link आप चाहो तो change कर लीजे, social link में आपको बतायता हूँ कि आपकी website पर कांपर है भी, फिलाल, आपको right side top corner पर headless में मिल जाएगा, देखो यहाँ पर हमारा social link है, तो social link यहाँ से आप change कर सकते हैं, करने के बाद यहाँ पर आपको changes करने का option है, यहाँ पर आप अपने social link का URL डाल दीजे, सब कुछ होने के बाद यहाँ से आप उसको safe changes कर सकते हैं, और इसी तरह से आपको menu भी change कर लेना है, यहाँ से और नीचे आप आओगे तो side bar आपको दिख जाता है, अब आप चाहो तो इसको अपने accordingly customize कर सकते हैं, मैं सारी चीज़े आपको depth मेरे ही बताने वाल हूँ, इसके लिए आपको YouTube पे बहुत सारी वीडियोज मिल जाएगी, AdSense के लिए भी यहाँ पर इन्हों दिया होए section, और इसके बाद जो नीचे description आयाता है, इसको भी आप अच्छे तरीके से लिख लीजिए, और इसके अंदर भी आपको जितने हो सके keywords आप यूज़ कर लीजिए, जिससे है आपके SVA factor में ranking आपकी बढ़ेगी, तो बहुत सारे लोग इस चीज़ को भूल जाते हैं, इस चीज़ का ध्यान नहीं रखते, Favicon यहाँ पर हमें upload कर लेना है, Favicon भी बहुत matter करता है अपनी website के लिए, फिलाल Favicon आपका blogger की तरफ से है, जो pre-applied आता है, आपको यहाँ पर Favicon भी चेंज कर लेना है, अब यहाँ पर नीचे आते हैं फिलाल हमारा domain जो है इस तरह से अगर आपके वास custom domain है, आपका .com.in तो वह भी आप डाल सकते हैं आपर, आपको यहाँ पर unlimited storage मिल रहा है, आप जितनी मर्जी चाहो, पोस्ट डाल सकते हो अपनी website के उपर blogger के अंदर, और free SSL भी साथ में आपको मिल रहा है, अब हमारी जो रहे गी हमारी चीज यह है कि आपको post कैसे create करना है, और उसका on-page, off-page SEO कैसे करोगे, और main important चीज की हमें जो AdSense का approval कैसे मिलेगा, यह सारा में आपको part 2 वीडियो में बताने वाला, उसके लिए आपको करना होगा मेरे चैनल को subscribe, अगर आपने चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है, तो अभी जाके याद से subscribe कर लिजे, और साथी साथ बेल आइकन पर क्लिक करें, ताकि आने वाले मेरे कोई भी ऐसी important और useful वीडियो को आप miss ना कर बाऊ, और अगर आपने यह वीडियो यहां तक देखे तो definitely आपको यह वीडियो पसंद आई होगी, तो इस वीडियो को like किजिए और साथी ता share भी किजिए अपने दोस्तों के जो lyrics website बनाने का plan कर रहे हैं, और अगर आपने मेरा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर से मैं आपको बोलता है चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे, क्योंकि इस चैनल पे आपको digital marketing, digital education और online earning से लिटेट वीडियो मिलती रहेगी और दोस्तों अगर आपने मुझे अभी तक Instagram पे follow नहीं किया है तो अभी जागे follow कर लिजे क्योंकि वहां पर मैं ऐसे पोस्टे डालता है तो जो आप लोगों के लिए बहुत useful होती है वहां से आप digital marketing सीख सकते हो तो अभी जागे follow कर लिजे मुझे Instagram के उपर और अगर आपको कोई भी सवाल है तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं या फिर Instagram पे personal DM करके पूछ सकते हैं मैं आप लोगे सवालों का जवाब बिलकुल दूँगा तो दोस्तों मिलते हैं आपको अगली व और आप कर सकते हैं